ए लेक्ट्रिकल अंजिन्रिंग एक्जाम्स दी त्यारी दा फूर्थ लेक्चर है इस लेक्चर दे वेचा पर डिसकस करांगे अलेक्ट्रिकल एलिमेंट्स दे बारे जाँ फिर एलेक्ट्रिकल पैरामेटर्स दे बारे पर फिर आणनों सी है इसन नोंग इसन सकते हूं है एधिकल और सब्रेमेट्फुर्स कि ने खेसक्ति सब्सक्राइग तुच्रा है और खालनिंछ पर इह गाले क्या सके आनटर्व में पर है अलिमेंट्स कि ने सिरिकल ऑन इह यूम देने रजिस्टंस ओके इंडक्टन्स ते लास्ट वान नीजा कपैस्टन्स यह ते इंतरा दे हुन देने के सब्सक्रिण देने लास्ट वह ते लास्ट वान युटें लेक्टन्स तैंड देन रखाल सब्सक्रिण कार सकते आहे लिंक description दे बेचे दित्ता होया है ते start कर देए सब तो पहला resistance दे बारे ठीक है resistance resistance की उन्दी ये basically ये property उन्दी ये किसे भी material दी resistance is the property of a material resistance की ये it is a property of a material property दा मतलब बन्दा वशेश्टा किसे भी material दी वशेश्टा है property of a material जेड़ी की कर दी ये जेदा की का मुंदा है it is a property of a material which offers opposition to the flow of grunt which offers which offers opposition to the flow of electric grunt opposition केदे रस्ते दे वेचर कावड पाउंदी ये केदा वरोध कर दी ये to the flow of electric grunt to the flow of electric grunt okay क्रंट दे रस्ते दे वेचर कावड नू resistance आग देने क्लियर क्रंट दे रस्ते दे वेचर रिकावड होएगी ओ रिजिस्टन्स होएगी ठीक है क्रंट दे रस्ते दे वेचर कावड कावड काउन पाउंदा है जदो conductor दे वेचर क्रंट फ्लो कर दा है resistance तो ये देनल होंदा कि ये resistance देनल है and dissipates dissipates energy ठीक है एदेनल की होएगा जड़ी energy dissipate होएगी in the form of heat in the form of light okay जदो high resistance होएगी किसी material चुई जदो दे वेचर क्रंट फ्लो करेगा ते की होएगा के energy dissipate होएगी ते ओ conductor जेड़ा बाद जाओ material बाद ओ heat up होजेगा ओ गर्म होजेगा there actuallyONY Ly Hungary क्यूंदा कि कोई भी material है थीक है कोई भी material गाड़ो ग आवह देवेचő करंट कितना फ्लो करता है जो ऑघ्वाद गासा जोच्च Wirka मूफ करनें ठीक है जोचुच दो आएक्ट्रीअफ फ्लो करनें है तो लेक्ज पर हुलेकुल फिआजिघाएज करी अपनी जगा देए फिक्स रहाँ घटार आपनी जगा देंगेज क्रेंगे जटों है ते ओधे न आल की होएगा हीट जडिया ओग जनुड़ेट होजेगी ही겠 जंद रेट होजेगी ओ ज topics इस मतेरियल देज जब ombने मतलब आएन्स फिट्ट आएन्स क्यों सब के भीहाँ जड़ेख जड़ेख जड़े़ जड़ेab丐 क्लियर हीट के दाशिंतर एंधिन दिए कि जदो किसे हाई रजीरिसटिप मटेरियल दे विच रिच आंग फ्लों करता है लो फिक्स आइन जाप Morning से नाल तकर रहांदा लीच आध। from one point to another point ठीक है जिता माननो लोगToday is point to a point to b point दे वल electron जड़े move की ते तकी होया उधे नाढ़ के ऐ आयन्स दे नाल ठक nickel A जड़े उधे नाल ठक螺े heat जड़िया जुन्रेट कैजoda उस material दे विच ओके Clear शाज रहें होनाद ृढब दीघाल कर लिए कर रजिस्टेंझ सा सिंबल के डाउन दा है था सिंबल आफ्ञिस्तेंस ऑ ठीक है रिजिस्टेंट सा सिंबल के डाई यह खांद अ a श्यूम्त ऑप साफ आरदेन आ रिप्रसेंट करते हैं रजिस्टेंस काना यूनट आफ रोजिस्स्टन्स यूनट आफ रोजिस्स्टन्स तहां ओ ओ ओम ठीक है ओ के ड़ा हुंदा है ओम उनुकी कंदेने ओम कंदेने ये सिम्बल है यूनट ओम है ठीक है इटीज आ symbol of unit, symbol of unit, resistance दे unit दा symbol है, resistance दे unit दा symbol है, clear, और केड़े केड़े factor ने जड़े resistance नो affect कर देने, factors affecting resistance, factors affecting resistance ठीक है, चार factor जड़े ने, ओवब affect कर देने, resistance नो, केड़ा, पहला factor है गावा length, length दा मतलब लंबाई, ठीक है, length L, ओके, जड़ी resistance है, ओ directly proportional हों दिये, length दे, किसे भी conductor दी जड़ी resistance है, ओ length दे, directly proportional होएगी, length दे, directly proportional होएगी, मतलब किये, कि जेकर length नो, अपा increase करांगे, किसे conductor दी, ओधे नाल, ओधी resistance भी increase होएगी, ओधे नाल, ओधी resistance भी increase होएगी, ठीक है, पहला factor दा पता चाल लगया, first factor केड़ा है, length, length, वदन दे नाल, resistance भी बाद दी ये conductor दी, second one, तुझ्जा factor है का area of cross section, area of cross section दा मतलब उन्दा है, conductor दी मटाई, area of cross section, जेड़ी conductor दी मटाई, ये भी एक factor है, जेड़ी resistance नो, अफेक्ट करती है, किसे भी material दी resistance वाँ, वो inversely proportional हुन दीए, area of cross section दे, किसे भी material दी के conductor दी दी resistance आए, वो inversely proportional हुन दीए, area of cross section दे, ये ता मतलब की होया, कि जेकर area of cross section नो वद्दा माँगे, ते resistance कटेगी, inversely proportional दा मतलब हुन दाए, एक चीज वदन दे नाल, दुजी चीज कटेगी, ये दे विच किया, जितो length वदी, वो directly proportional ही, directly proportional दा मतलब हुन दाए, एक चीज वदन दे नाल, दुजी चीज वदेगी, inversely proportional दा मतलब हुन दाए, एक चीज वदन दे नाल, दुजी चीज कटेगी, और area of cross section वदे, area of cross section दे नाल की होया, resistance कटगी, तिज्जा factor, temperature, temperature बहुत ही important role play कर दाए, resistance दे लिए, किसे भी material दी resistance जड़ी हा, वो temperature दे नाल, वेरी हो जन्दी है, ठीक है, किसे भी material दी जड़ी resistance हाओ, temperature दे, depend करती है, इदे चाप आप देख लेने है, किड़े कड़े material हुन देने, एक साड़े को उन दाए, conductor, ठीक है, साड़े को की होंगे, conductor होंगे, साड़े कोल, semi-conductor होंगे, ते साड़े कोल, insulator होंगे, insulator होंगे, insulator होंगे, ओके, होन, resistance, यह थे आप लेक लेने है, resistance, ठीक है, symbol, इस symbol दा मतलब होएगा, increase, इस symbol दा मतलब की यह, increase, ठीक है, increase दा मतलब कोई चीज बाद दी पाई यह, increases, increase, इस चीज दा मतलब की यह, इस symbol दा मतलब की यह, decrease, कि कोई चीज कर दी पाई यह, decrease, clear, okay, ते इत्थे कि आज़ेगा temperature, जिदो conductor दा temperature बदेगा, conductor दा temperature बदम नहीं, ते conductor दे टेंपरेचर दी value नू, increase करांगे, उदे नाल, conductor दी resistance भी increase होएगी, ठीक है, temperature दे बदन दे नाल, conductor दे टेंपरेचर बदन दे नाल, conductor दी resistance भी increase होएगी, ठीक है, इस करके इनुक इंदे ने, positive temperature coefficient of resistance, positive temperature coefficient of resistance, ठीक है, temperature, जिदो एक चीज़, temperature बदन दे नाल, resistance भी, ते उन्हों आपका कैदांगे, कि जड़ा, conductors have positive temperature coefficient of resistance, यहनु जाद कार लेओ, conductors have positive temperature coefficient of resistance, क्योंकि एदे वेच की हो रहा है, temperature बदन दे नाल, resistance भी बद दी पाई, second one is a, semiconductors, जो तो semi connector दे, the temperature बदेगा, जो तो semi connector सा temperature बदेगा, the semiconductor दी resistance कटेगी, clear, यह ता मतलब की होया, semi connectors have negative, ठीक है, ओ positive ही conductor, एक ही है, negative temperature, coefficient of resistance, coefficient of resistance, clear, third one is a, insulator, ठीक है, ते जाकि यह, insulator, insulator ते case दे वेच वी जेकर temperature नूँ increase कर देएं, ते, जड़ी insulator दी resistance की होएगी, कटेगी, इसकार के, यह भी की होए, negative temperature, coefficient of resistance, ओके, यह temperature दा factor पहिंदा है, resistance देते है, किसे भी material दी resistance देते है, ओके, कि जड़ों भी आप temperature नूँ increase जाँ decrease कर देएं, तो केड़ा material है, ओधे, उसी त्रीके देनाड़ों दी resistance दी value होँ वेरी कर दी, है, ठीक है, fourth one is nature of material, ठीक है, fourth one is a nature of material, चार factor ने जड़े resistance नूँ affect कर देने, factors की चार ने जड़े resistance नूँ affect कर देने, nature of material, material दा मतलब किया, उदा atomic structure की है, ओके, वो उत्ते depend कर दा है, copper है, जाँ, silicon है, जाँ, जर्मेनियम है, ठीक है, उत्ते depend करेगा, nature of material, nature of material, केड़े केड़े factor ने, जड़े resistance नूँ affect कर देने, number one length, length, जिकर resistance वद दी भाई है, ते length भी होदी यड़िया, length बदन दे नालों दी resistance भी वदेगी, तुझा की है, area of cross section, जेकर area of cross section, cross section मतलब मुटा आई, conductor मुटा होएगा, resistance काट होएगी, जे conductor पतल होएगा, resistance ज्यादा होएगी, उन simply तुसी विखो, जदों को ज्यादा current flow करोणा हम दाए, ठीक है, ते उदों आपा conductor मुटा यूज कर दे, होदा मतलब किया, जे आपा होथे पतल ही ताहर नों करांगे, ते current नों ज्यादा मतलब कठना ही आएगी, electrons नों ज्यादा flow होँदे वेचे मलब दिक्कत आएगी, ते उदे नाल किया, वायर जड़ी है, साड़ी conductor जहाँ, जो भी आपा यूज कर दे पहें होएगा, केबल वगारा ओ, डैमर्ज होजेगी, clear, clear, होण आपा कमबाइन कर दिए, साड़ को दो एक्वेशन आ गी हैं, पहली एक्वेशन, एक डिए, दूसरी एक्वेशन, दो एक्वेशन बन गया हैं, ठीक है, कमबाइन, एक्वेशन वन एंड टू, एक्वेशन, वन एंड टू, वी गेट, की प्राप्तूं दाइसा नू, वी गेट, आर इस डिरेक्वेशनल टू, L बाइ, ओके, होण प्रपोर्शनल टी दे साइन अप्ना हटा हूँ लगे या, एनू इक्वेल टू लेखता, एथे की अगर, र ठीक है what is row row is a specific resistance और resistivity ठीक है रो नुँँ अपका की कहनने या यह specific resistance है जा फिर नुँँ अपका कहता हांगे resistivity और resistivity resistivity उन्हें की चीज है कि resistivity की उन्हें दिये resistivity उन्हें कि किन्ना strongly material जड़ावा ओक क्रंट नुँ अपोस करता है किन्ना strongly ठीक है यह मतलब एक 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 वैल्यू specific value हुन दिये चिद्धा मानलो copper ठीक है copper the resistivity हो रोएगी इसे दिके नालो standard है ठीक है किन्ने strongly क्रंट नुँ अपोस करता है material हुन दिये specific resistance समझें दि कोशिश करें हो कि जद्धा copper है जा aluminum है जा फिर गोल्ड है silver और ने उस सारे किया उनने अपनी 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 रिजिस्टिविटी होएगी particular रिजिस्टिविटी होएगी उके बाकी फैक्टर जड़े है और मल्टिप्लाई हो गे रिजिस्टन्स मन दिये जितों आप पार रिजिस्टिविटी दे नाल लेंथ अते एरिया नूँ कैल्कुलेट कर देयां जा मल्टिप्लाई कर देयां उस तो बहुत साथ को एक वैल्यू होंती है उन दिये रिजिस्टन्स और स्पोस करो किसे माटीरियल दी रिजिस्टिविटी होएगी टू जैकरो दी लेंथ अपा फूर कर दिगे ते एरिया अफ क्रो सेक्शन व जाए वो काउंस्टन्ट ही रह नियां किसे भी मिटिरियल दी जड़ी रिजिस्टिविटी या वो पर्टिकुलर वैल्यू एव होदी ओके इस करके रिजिस्टिविटी नूँ चेंज नहीं कर किता जा सकता क्लियर यह चो को दिखकत तेनी है कि ओके होंजे दा इदा उन्हें जुनिट की वेगा हुझे मालो कॉपर दी रिजिस्टिविटी दी गाल की ती जावे कॉपर दी रिजिस्टिविटी अन्दी यह 1.7 इंटू 10 रेज़ दी पार-8 ओम ठीक है यह दी रिजिस्टिविटी यह ठीक है ओम मीटर ओके यह दी रिजिस्टिविटी यह ओम मीटर क्योंकि यह वितां दस दन नामा इदा यूनिट के दापांक करांगे रो इस इक्वल टू आर ए बाई एल क्लियर हुन एल की यह लैंथ यह दा यूनिट भी की होएगा मीटर चोंगे ठीक है और मल्डिप्लाइबाई रिजिस्टिविटी यह ना मल्डिप्लाई होगी यह की आगया अपने को ये की आ गया अपने को area of cross section मतलब meter square divided by meter length कट्टे आ गया resistance दा unit की हो दा है ohm ठीक है एदा फिर unit of resistivity दा unit की हो जेगा ohm meter ठीक है unit of resistivity resistivity किन आ जेगा की आ जेगा sorry ohm meter जा फर इन्हों इस्तरा में लेख सकते हैं symbol लेखके इस त्रीक के देना clear okay एच कोई दिख्कत है नहीं ठीक है simple है ना कोई देवेच कोई भी मेरे साब देना कोई दिख्कत है नहीं किया ओके होने अपडल कर देया जितना साथ को तेंतरा दे मिटीरियल जुन देने ठीक है किड़े-कड़े इंसु लेटर्स ठीक है ओन जदों किसे मटीरियल दी रिजिस्टन्स जे कंड़क्टर दीआ पगाल कर यह कंड़क्टर के डिए ने जए दे वेच रंट इसली फ्लो कर जनता जीदे वेच्वरंट इसली फ्लो कर जनता उन्हों की कहन देने चन्दक्टर आख देने ते चैन्हाल दे रिजिस्टी विटी होएगी ठीक है कंड़क्ट्र दीए डी रिजिस्टी विटी होएगी क्योंकि रिजिस्टी विटी था पढ़ दें हें है कि किनी होनी है resistivity ठीक है conductor दी resistivity होएगी हमेशा less than 10 दी पावर 10 दी पावर का दो उनित क्या हसाओар के या उपड़नादर के अपर देखिया है उपड़ेखे उसी ए यह लेशन यह धर कर देखनें तो पहला आप इनसूलेट Sims बंद आपे आए स sigui नट्र डेक सिजलेटर तो पहला आपा इंसुलेटर हूं देख लेने लियां सेमिग रेक्टर तो पहलाँ पहला पहला ऐंसुलेटर लो देख लेने इन ती जड़ी पर myst गवेट ऑंव भी आवव हो थे 5 ohm meter clear होना आपका सैमिक्ड़क्टर बेख देया है सैमिदा मतलब बंदा अद्धा कंड़क्टर दे अद्धा इंसुलेटर ना दे प्रफेक्ट कंड़क्टर उंदा है ते ना ए प्रफेक्ट इंसुलेटर हुंदा है अग्यें यह दी हो एगी अर्जिस्टिविटी हो एगी बिट्वीन अ कि एनरे इस दी पार माइनस 3 को एंड ठीक है बट्वीन तन डी पार माइनस 3 एंड टैना रेस दी पार फाइफ ओम मीटर ठीक है एन दो मादे वेच आ देखो एदे एदे वेच जेकर कोई material फाल करेगा ओ केड़ा होएगा सैम इगनेक्टर होएगा क्लियर एदे वेच होन काफी कोई क्लियर हो गया ना ता नू कि रिजिस्टन्स बारे पता चाल गया ना है कि का की चीज घूर आपा देख लिए जड़ी रजिस्टन्स है अ ऊगिक कर दाए उन उन्हों कमांगे रिजिस्टर्स ठीक है उन्हों की कहतांगे रिजिस्टर्स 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 की या रिजिस्टर्स दे वेच रिजिस्टर्स दी प्रॉपर्टी युन दीए आखे एक यह रहा है यह पेसिव कमपोनेंट है इन्मों तिया आच रखणा पैसिव कमपोनेंट है ठीच है दुझ्जे नंबर दिते यह बाइलेटरल कंपोनेंट है मतलब इनु जिस्तना मर्जी कनेक्ट सर्केट देविच कार सकते दीजिए बाइलेटरल कंपोनेंट बाइलेटरल कंपोनेंट ठीक है क्लियर ओके ओके